हेलो दोस्तों, welcome to advut rajneeti। हमारे prime minister Narendra modi का twitter account एक बार फिर से hack हो गया है। जी हाँ, फिर से इसीलिए क्योंकि लास्ट ईयर सितंबर में भी narendra modi का twitter account hack कर लिया गया था। तो फ्रेंड्स, इस hack के पीछे कौन है और इस hack के बाद Indian government ने क्या एक्शंस लिए हैं, इन सब के बारे में आज हम बात करेंगे। तो आप मेक श्योर कीजिए कि ये video आप एंड तक देखेंगे। So let's start the video. So friends, last Sunday प्रधानमंत्री के twitter account से एक tweet किया गया जिसमें लिखा गया था कि india में cryptocurrency अब एक legal tender है और Indian government ने 500 bitcoin खरीद लिए हैं और वो जल्द ही इन सब बिटकॉइंस को इंडियंस के बीच में बांटेगी। लास्ट ईयर भी हैकर्स ने प्रधानमंत्री narendra modi की पर्सनल वेबसाइट और उससे लिंक twitter अकाउंट्स hack करके उस पर tweet किया था कि सभी इंडियंस क्रिप्टो रिलीफ फंड में डोनेशन दे। अब इससे ये तो साफ हो जाता है कि hack करने वाले हैकर्स bitcoin कम्युनिटी के सपोर्टर्स हैं और थोड़ी देर बाद hack किया अकाउंट से एक और tweet सामने आता है जिसमें लिखा गया था कि yes, this account is hacked by John Wick, we don't have hacked Paytm Mall. पर पर्सनली I don't think कि यह हैकर्स का नाम है, क्योंकि जिस तरह एक स्पाई अपनी आइडेंटिटी कभी भी रिवील नहीं करता है, वैसे ही एक हैकर कभी भी अपनी आइडेंटिटी रिवील नहीं करता है। अब जैसे ही लोगों को इस hack के बारे में पता चला तो twitter पर हैशटैग hack ट्रेंड करने लगा और जल्द ही pmo से भी एक tweet आया जिसमें कहा गया कि prime minister's account was briefly compromised, यानी देखिए अकाउंट hack तो हुआ है पर थोड़ी देर के लिए। जल्द ही twitter ने भी अपनी सफाई पेश की और उन्होंने कहा कि उन्हें जैसे ही इस अकाउंट के hack होने के बारे में पता चला तो उन्होंने इस अकाउंट को सिक्योर करने के लिए सारे नेसेसरी स्टेप्स उठाए और उनकी इन्वेस्टिगेशन में यह भी पता चला कि twitter सिस्टम से कोई भी डाटा ब्रीच नहीं हुआ है और pmo और मोदी के सारे अकाउंट सिक्योर है। Narendra modi का अकाउंट hack होना बहुत बड़ी बात है। Of course he is our prime minister, और अगर इस देश में प्रधानमंत्री का ही अकाउंट सिक्योर नहीं है तो फिर दूसरे अकाउंट के बारे में तो छोड़ ही दीजिए। Narendra modi के twitter पे 70 मिलियन से भी ज्यादा फॉलोअर्स है और वो india ही नहीं वर्ल्ड के सबसे पावरफुल लीडर्स में से एक है और उनका अकाउंट 15 महीने में दूसरी बार hack हुआ है। तो ये Indian government के लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है। अब सवाल ये कि ये hack किसने किया? हमारे विपक्ष को देखते हुए ये तो नहीं लगता कि ये उनकी कोई चाल है, क्योंकि हैकिंग इज अ स्किल और ये सालों मेहनत करने के बाद कमाई जाती है। और हमारा विपक्ष कितनी मेहनत करता है ये तो हम सब जानते हैं, बट जो का पार्ट इस hack के पीछे bitcoin सपोर्टर्स ही है। अगर आपको क्रिप्टो या bitcoin के बारे में नहीं पता है तो मैंने पहले भी इस टॉपिक पर एक video बनाया है, तो आप स्क्रीन पर आ रहे आई आइकन पर प्रेस कीजिए और वो video को पहले देख लीजिए। अब बात ये कि ऐसा हुआ क्यों, तो इसे कुछ ऐसे समझ सकते हैं कि कुछ दिनों पहले ही Indian गवर्नमेंट क्रिप्टो के अगेंस्ट एक बिल लाई थी जिसके अकॉर्डिंग india में सारी private cryptocurrencies को बैन कर दिया जाएगा। बट अभी भी ये बिल लोकसभा में पेश नहीं हुआ है। पर जैसे ही लास्ट मंथ ये news फैली तो india में हैशटैग क्रिप्टो बैन ट्रेंड करने लगा और जो लोग क्रिप्टो का सी भी नहीं जानते हैं वो क्रिप्टो बैन के बारे में बात करने लगे। और शायद Indian गवर्नमेंट का यही स्टांस क्रिप्टो सपोर्टर्स को पसंद नहीं आया और उन्होंने ये hack कर दिया। पर ये सिर्फ मेरे अजम्पशंस है, यही रियलिटी नहीं है, क्योंकि सही रियलिटी तो Indian गवर्नमेंट और twitter ही बता सकती है।
बट समझने वाली बात यह है कि कुछ कंट्रीज जैसे el salvador bitcoin को as a legal tender accept कर रही है। यूएस जो कि वर्ल्ड सुपर पावर है उसका भी क्रिप्टो के लिए पॉजिटिव इंस्टांस है। वहीं Indian गवर्नमेंट अभी भी बफर जोन में है। पहले तो india में cryptocurrency बैन की जाती है, फिर कुछ दिन बाद Indian finance minister इसे as a legal tender accept करने की बात करती है, पर उसके कुछ दिनों बाद ही india में ऑल private cryptocurrencies को बैन करने की बात कर दी जाती है। एक तरफ तो india विश्व गुरु बनने की बात करता है, वहीं दूसरी तरफ हम वेब 2.0 को लगातार नजरअंदाज कर रहे हैं। और दूसरी बात यह कि ये private crypto होता क्या है, पूरे वर्ल्ड में india को छोड़कर किसी को भी नहीं पता कि private crypto क्या होता है। Indian crypto bill ड्राफ्ट करने वाले पूर्व फाइनेंस सेक्रेटरी सुभाष गर्ग कहते हैं कि हमने private crypto वर्ल्ड को गलत समझा, bitcoin और blockchain में काफी पोटेंशियल है।
फिलहाल तो Indian गवर्नमेंट को भी ये नहीं पता है कि private crypto है क्या, और जो लोग क्रिप्टो बैन को bitcoin बैन से जोड़ते हैं उन्हें ये भी समझना होगा कि फेमस cryptocurrencies जैसे ethereum और bitcoin पब्लिक blockchain पर चलती है, तो ये private crypto की कैटेगरी में आने से रही। और क्रिप्टो एक डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क है, ये यूएस डॉलर या Indian रुपीस की तरह सेंट्रलाइज्ड नहीं है जिसे गवर्नमेंट ऑन करती है। तो अब ये देखना होगा कि Indian गवर्नमेंट इसे कैसे बैन करती है। और cryptocurrency blockchain टेक्नोलॉजी पर चलती है, तो अब ये भी देखना जरूरी होगा कि Indian गवर्नमेंट टेक्नोलॉजी को कैसे बैन करती है। सो फ्रेंड्स, ये था आज का video. इस video में मैं cryptocurrency का सपोर्ट नहीं कर रहा हूँ और ना ही ये कोई इन्वेस्टिंग एडवाइस है, ये सिर्फ एक इंफॉर्मेशन video है। अगर आपको ये video पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए और मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना ना भूलें। Jai Hind, Jai Bharat.